स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास टेंथ का फिजिक्स चैप्टर ट्वेल्व Electricity का एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर आज हम लोग इलेवन देखेंगे। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन हम लोग का क्या कह रहा है। Show how you would connect three resistor each of resistance six ohm so that the combination has a resistance of first में क्या 9 Ω और सेकंड में क्या 4 Ω। देखिए हम लोग को क्या करना है, हम लोग को तीन Resistor दिया हुआ है, ठीक है, तीन Resistor दिया हुआ है जिनका Resistance कितना है 6 Ω है। अब क्या कह रहा है, हम लोग को उसका कॉम्बिनेशन बनाना है, जैसे कि तीनों को हम लोग को सीरीज में कनेक्ट कर देना है, या तीनों को पैरेलल कनेक्ट कर देना है, या दो को सीरीज में एक को पैरेलल, फिर दूसरा दो को पैरेलल एक को सीरीज में कनेक्ट करके देखना है। हम लोग को चेक करके देखना है कि हम लोग का जो Resistance वो नाइन नाइन फर्स्ट में कितना आना चाहिए, नाइन आना चाहिए और सेकंड 9 Ω आना चाहिए और सेकंड में 4 Ω आना चाहिए। तो ऐसा हम लोग को कॉम्बिनेशन बनाना है। तो चलिए देखते हैं हम लोग इसको कैसे करेंगे। तो सॉल्यूशन में हम लोग देखते हैं, फर्स्ट में देखिए अगर हम लोग सीरीज में कनेक्ट करते हैं ना तीनों को, हम लोग का जो आर वन है वो कितना है 6 Ω है, आर टू कितना दिया है वो भी 6 Ω दिया हुआ है, आर थ्री कितना दिया वो भी 6 Ω दिया है। थ्री Resistor बोल रहा है, ईच ऑफ Resistance 6 Ω, इसीलिए R one R two R three की कितना सब 6 Ω है। अब क्या कह रहा है हम, हम लोग का, so that the combination has a resistance ना, Resistance ऑफ इतना इतना और इतना दिया है। अगर हम लोग देखिए तीनों को हम लोग अगर सीरीज में कनेक्ट करते हैं, सीरीज में कनेक्ट करेंगे तो फॉर्मूला क्या बनेगा हम लोग का, R S equal to R one plus R two plus R three, इन तीनों को जोड़ेंगे तो एटीन होगा, एटीन नहीं है। अगर पैरेलल में कनेक्ट करते हैं, पैरेलल में कनेक्ट करेंगे तो कितना आएगा हम लोग का, पैरेलल में कनेक्ट करेंगे अगर इसको मान लीजिए हम लोग पैरेलल में कनेक्ट करते तो one by R one plus one by R two plus one by R three आएगा, ऐसे आएगा। नीचे में एलसीएम कितना आ जाएगा 6 आ जाएगा, क्योंकि इसका भी 6, इसका भी 6, इसका भी 6 है, 6 आ जाएगा, one plus one plus one कितना three, three by six cancel हो जाएगा तो वन बाई कितना आ जाएगा टू, तो वन बाई टू भी नहीं है। अगर हम लोग इसको क्या करेंगे, हम लोग इसको अगर सॉरी अगर हम लोग इसको क्या करेंगे, दो को दो को पैरेलल में कनेक्ट करेंगे, ठीक है, दो को पैरेलल में कनेक्ट करेंगे और एक को हम लोग सीरीज में कनेक्ट करते हैं, ठीक है, दो को हम लोग ने पैरेलल में कनेक्ट किया और तीसरा को सीरीज में कनेक्ट कर दिया। अब चलिए इसमें देखते हैं हम लोग का क्या आता है। तो पहले इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो one by R P equal to क्या हो जाएगा, क्योंकि पैरेलल का केस है, R one plus R two, R one कितना है सिक्स है, प्लस आर टू कितना है सिक्स है। अब इसको सॉल्व करेंगे कितना आ जाएगा, एलसीएम सिक्स आ जाएगा, ऊपर में वन प्लस वन ऐड करेंगे कितना आएगा, R P one by R P equal to कितना आ जाएगा, टू बाय सिक्स, कैंसिल हो जाएगा, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, कितना आ गया one by R P equal to one by three. Cross multiply कर देंगे क्या आ जाएगा, R P equal to three आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए इतना तो हम लोग ने कर लिया, आर पी इन दोनों का तो हम लोग ने पैरेलल निकाल दिया, अब लेकिन ये क्या सीरीज में भी है, ठीक है, किसमें है सीरीज वाला। अब इस ये भी क्या बन जाएगा सीरीज, और इसको देखेंगे तो हम लोग क्या करेंगे, देखिए सीरीज में है तो हम लोग R three plus R P इन दोनों का टोटल है, टोटल Resistance, तो क्या आ जाएगा आर थ्री कितना है सिक्स प्लस आर पी कितना दिया है थ्री, कितना हो जाएगा ये हम लोग का 9 ओम हो जाएगा। कितना हो जाएगा 9 ओम हो गया। फर्स्ट का हम लोग का देखिए आ गया 9 ओम था, फर्स्ट ओम आ गया। अब देखिए हम लोग को दूसरा, ठीक है, सेकंड केस में हम लोग क्या करेंगे, देखिए अगर हम लोग क्या करेंगे, दो Resistor को हम लोग पैरेलल कनेक्ट कर, सॉरी सीरीज में कनेक्ट करते हैं और एक को हम लोग क्या करेंगे पैरेलल में कनेक्ट कर देते, ठीक है। दो को सीरीज में कर रहे हैं अभी कनेक्ट और एक को पैरेलल में कनेक्ट कर दिए, तब क्या होगा, देखिए दोनों सीरीज में है तो सीरीज वाला पहले निकाल लेंगे, आर एस इक्वल टू क्या होगा R one plus R two होगा। आर वन कितना दिया हम लोगों का सिक्स है, प्लस आर टू कितना दिया सिक्स, ऐड करेंगे कितना आ जाएगा ट्वेल्व। अब हम लोग क्या निकालेंगे, देखिए ये दोनों का सीरीज निकल गया, अब किसमें आ जाएगा पैरेलल में, ठीक है, तो वन बाय आर पी, ठीक है, हम हम लोग क्या करेंगे one by R three plus इन दोनों का क्या हो जाएगा, इन दोनों का टोटल क्या हो जाएगा आर एस, ठीक है, सॉरी यहाँ पे वन बाय आर एस, तो one by R P equal to क्या हो जाएगा वन बाय आर थ्री कितना है six plus one by R S कितना दिया ट्वेल्व। अब इसका हम लोग एलसीएम ले लेंगे, कितना आ जाएगा ट्वेल्व आ जाएगा। सिक्स को ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो टू टाइम्स हो जाएगा, टू को वन से मल्टीप्लाई करेंगे टू वन जाए टू प्लस ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे ट्वेल्व को ट्वेल्व, और फिर कितना आएगा वन आएगा, वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन आएगा, कितना आ जाएगा ये थ्री बाय ट्वेल्व, कैंसिल हो जाएगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, ठीक है, कितना आ जाएगा यहाँ पे R one by R P equal to one by four, cross multiply करेंगे तो R P equal to one by sorry R P equal to कितना आ जाएगा फोर आ जाएगा, फोर ओम। यही हम लोग का क्या हो जाएगा आंसर। देखिए फोर ओम आ गया हम लोग का, फोर ओम है नाइन ओम आ गया, और ये हम लोग का फोर ओम आ गया। यही लाना था हम लोग को। सो स्टूडेंट वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.